मैं आपकी फ्रेंड लक्षमी मिरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर वीडियो पसंद आती है श्रेल लाइग कमेंट करें अगर आप चाहते हैं कि नए नोटिफिकर्शन में आपको सबसे पहले उसके लिए पैल आइकों दबाना पड़ेना आज मैं यहां पर आपको पानी लेना है जो आपका पीतल का खराब हो गया उसमें ले ले तो वह डबल हराएगा कि आपको यह भी साफ हो जाएगा इसमें वैसे आपको पानी लेना है और इमली को डाल देना है इमली को आप 2-4 खंप छोड़ देंगी तो देखिए यह ऐसा हो जाता है उसके आद आप उसके रगर दीजे ऐसा आपको पानी में आ गया उसके बाद हमें उसी पानी में इस बरतन को आप साफ करना चाहती है उसको आप ऐसा डुबा के रख दिज तो यह जितना पोर्शन आपको उपर देख रहा है यह वैसा काला रह जाएगा क्योंकि इसमें हवा लगती है और गीला रहता है तो उससे दाग बनते है तो यह ठीट नहीं है यह पूरी तरीके से डूबा हुआ होना चाहिए अच्छे से डूब जाए और अंदर से साफ कर कर पा रहे हैं बिना मले मैंने कूछ भी नहीं किया है इसमें और यह इतना साफ हो गया है यह जो नीचे हलका सा दाक है बहुत जादा पुराने होने से थोड़ा निकलने में मुश्किल होती है हाला कि देखिए आप यकीन नहीं कर पाएंगे जैसा बाहर है वैसा ही अंदर ह यह देखिए बहर कितने चे से चमा करा है अंदर भी वही है वैसे एकदम साफ है अब ऐसा हलका फुलक है तो आप अगर उसको भी निकालना चाहती है तो से आप तामरी से करेंगे तो थोड़ा साफ होगा हाला कि यह देखिए बिना महनत के जिनके पास मांजने मांजने का पसंद नहीं है यह जिने मांजना पसंद नहीं है बस इमले के पानी में बरतनों को चाहें वो बर्तन अप इसको भी मैंने ऐसे वी आसा डुबा कर रखा हुआ था तो इसका बहुत हब तक जो काला तक निकल गया है आप देख रहे हूगी कि यह काला नहीं है थोड़ा पिं वाला है ऐसा कुल खास नहीं है कि महेंगी बहुत जादा आती हो इसा भी नहीं है आप इसे जरूर कर सकती है तो अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज शेयर करें और कमेंट करें थैंक्यों दोस्तों जैश्री करें